नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। तो आज की तो चुनाव की सबसे बड़ी खबर MCD के रिजल्ट आ गए और MCD के रिजल्ट में aam aadmi party को स्पष्ट बहुमत मिल गया। जो आंकड़े अभी हमारे पास हैं उसके अनुसार aam aadmi party को 134 सीटें, BJP को 104 और Congress को 9 सीटें मिली हैं। ये भी है कि जैसा लोगों की आशा थी और जैसा लोग बता रहे थे उस हिसाब से aam aadmi party को जो स्वीप कह रहे थे तो स्वीप नहीं हुई है, BJP का सफाया कह रहे तो सफाया नहीं हुआ है। BJP को एक रिस्पेक्टेबल 104 सीट मिली है, aam aadmi party को 126 पे मेजॉरिटी होती 134 सीटें मिली हैं, तो कोई स्वीप स्वीप नहीं हुआ है, पर they have got the majority. एक इंटरेस्टिंग मैं डेटा अभी इसलिए आपके साथ शेयर करूंगा, अभी जब परसेंटेज की बात आएगी तो वो भी बात करूंगा। पहले ये समझ लें कि MCD क्यों इंपॉर्टेंट है और उसके पीछे देश के राजनीति, BJP भी बहुत कीन थी, aam aadmi party बहुत कीन थी, जो अकेले जो लोग कीन नहीं थे वो Congress थी। Congress तो कभी भी इलेक्शन के प्रति एक जनरल उसका कुछ फकीरों वाला दृष्टिकोण होता है कि अब ठीक है आ गया तो अच्छा, नहीं आया तो अच्छा, कुछ इस तरह का दृष्टिकोण रहता है Congress का काफी दिनों से। MCD क्यों इंपॉर्टेंट है BJP के लिए? क्योंकि एक चीज जो देखने वाली है कि जब तीन अलग-अलग MCD थे, नॉर्थ साउथ और वो, और जब उसको एक पुराने उसमें किया गया, अच्छा पुराने उसमें था ही, तो उस MCD के बहुत से रोल वो करता था जो दिल्ली सरकार करती है। दिल्ली सरकार के पास बहुत सी ताकतें कम है, उसकी अपनी पुलिस नहीं है, उसका वो नहीं है, लेकिन जैसे शिक्षा, जैसे स्वास्थ्य, जैसे इन सब चीजों में MCD का रोल महत्वपूर्ण होता था। और जब वो यूनाइटेड MCD में वो करीब करीब मुख्यमंत्री दिल्ली प्रदेश सरकार के बराबर उसकी हैसियत हो जाती, करीब करीब मैं बोल रहा हूं, क्योंकि भाई उसके पास 250 सभासद, अच्छा पेनिट्रेशन भी उसका ज्यादा हो जाता है क्योंकि उसका जो अधिकार क्षेत्र होता है उसमें 250 सभासद इस समय है, अब इधर तो कम सभा मतलब एमएलएज होते हैं। तो ये सारी चीजों को देख के मोटे तौर पे इसको ऐसा था कि शीला दीक्षित जी को लगता था जब वो बहुत लंबे समय तक रहे तो उनको कहीं लगता था कि इस, इस कारण जो दिल्ली चीफ मिनिस्टर है उसकी हैसियत या उसकी ताकत थोड़ी कम होती है। तो उस समय इसको तीन हिस्सों में बांटा गया MCD को। तो अब तीन हिस्सों में जो अलग-अलग मेयर रहेंगे उन मेयर की थोड़ी उतनी वो ताकत तो नहीं रहेगी जो यूनिफाइड मेयर की रहेगी MCD के। तो ये भी एक बड़ा कारण था उस समय इसको अलग-अलग बांटने का। लेकिन अब BJP का जो गेम प्लान था उसको ये लगा कि अब विधानसभा में तो वो नहीं हरा पा रही है aam aadmi party को। aam aadmi party ने वहां अपना बहुत स्ट्रांग सपोर्ट बेस और काम करके उन्होंने एक जो अपना संगठन को बहुत स्ट्रांग कर लिया है। तो उनको ये लगा कि अगर इसको नहीं कर सकते तो कम से कम इनके पैरेलल एक व्यक्ति, एक ताकत और खड़ी हो जाए। तो वो पैरेलल ताकत तब खड़ी होगी जब इन तीन अलग अलग MCD को फिर से एक कर दीजिए। तो वो more or less he will be challenging all the time to the chief minister of Delhi. उतने उसके, उससे थोड़ा ही कम ताकत रहेगी, लेकिन चूंकि उसका पेनिट्रेशन ज्यादा रहेगा, उसके पास ज्यादा सभासद की रीच रहेगी, तो वो शायद इनको चैलेंज ठीक से करेगा। कारण यही था, इसके अलावा और कोई कारण समझ में नहीं आता है, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिवली जब आप बड़ी स्टेट तक को आज आप डिवाइड कर दे रहे हैं, आप बड़ी बड़ी आप स्टेट को कर दे रहे हैं कि नहीं नहीं दो स्टेट बने, आप जम्मू कश्मीर लद्दाख को अलग कर दे रहे हैं, तो अगर यहां पे एडमिनिस्ट्रेटिव कारणों से MCD को तीन हिस्सों में बांटा गया था तो उसको वापस यूनिफाई करने का कोई तुक बनता नहीं था, लेकिन किया गया। दूसरा क्या हुआ कि जब यह किया गया तो डीलिमिटेशन भी किया, परिसीमन भी किया गया, उनकी कंस्टिट्यूएंसी को री अब कंस्टिट्यूएंसी में देखा गया कि किस तरह से वो लोग जो BJP जिनसे हारती या जीतती थी उनको कैसे यूज किया जाए कि अगर वो हार, हराने वाले वोटर हैं तो उनका उनका अधिकार क्षेत्र मिनिमम कर दिया जाए, उनका प्रभाव क्षेत्र माफ माफ कीजिएगा, और जो जिताने वाले इनके वोटर हैं उनका प्रभाव क्षेत्र सीमित की जगह ज्यादा जगह विस्तारित कर दिया जाए, इस तरह की बात थी। और यह भी फैक्ट है कि MCD election, अगर आपको याद हो, मार्च में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला ली गई थी सुबह कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस होकर दिल्ली के इलेक्शन अनाउंस होंगे, और फिर बाद में उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस कैंसिल कर दी गई। तो MCD की, की अहमियत BJP के लिए बहुत ज्यादा थी और उसको स्ट्रैटेजिकली ये लगा कि भाई इलेक्शन में तो जाना ही है, इलेक्शन तो होना ही है, तो इसमें अब एक कारण ये हो सकता है कि aam admi party को कैसे इसमें उलझा के रखो। गुजरात इलेक्शन के साथ ही, भाई गुजरात इलेक्शन से पहले क्यों नहीं करा लिया गया, गुजरात इलेक्शन से पहले हो जाता तो, लेकिन इसको गुजरात इलेक्शन के साथ टाइम किया गया, जिससे जो aam admi party की जो चुनावी क्षमता है, जो उसका चुनावी नेतृत्व है, जो उसकी चुनावी मशीनरी है, वो लिमिटेड है। तो कोशिश ये हुई कि वो कम से कम गुजरात में उलझे तो MCD में थोड़ा उसका इफेक्ट हो। यह भी तय बात है कि अगर MCD का अलग से चुनाव होता और गुजरात और हिमाचल के साथ क्लैश नहीं कर होता तो मेरी निश्चित मान्यता है कि aam admi party की दो चार सीटें बढ़ती। मैं कह रहा हूं हो सकता है कोई कहे कि दस बीस, लेकिन कम से कम दो चार सीटें बढ़ती। लेकिन जो भी उनके पास लिमिटेड ये जो चुनाव लड़ने की मशीनरी और संसाधन है, उसका कुछ हिस्सा तो गुजरात में लगा ही हुआ था, क्योंकि एक बार जब चुनाव शुरू हो गया इतने दिनों से तो आप उसको विड्रॉ भी नहीं कर सकते थे। लेकिन मैं इसको aam admi party की बिल्कुल सही टेक्निक और टैक्टिकली मानता हूं कि aam admi party ने MCD पर ज्यादा जोर दिया और उसका ध्यान ज्यादा MCD election पे था बनिस्बत गुजरात के। एक स्टेज जब आई जब ये हुआ कि नहीं MCD पे ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि अगर MCD हार रही है aam admi party तो एक तरह का आप ये भी समझिए कि aam aadmi party की जो अभी तक काम कर रही है उसका रेफरेंडम भी ये था। और मुझे aam aadmi party की एक बात, और मैं इसको बार बार हर जगह कहता रहता हूं, एक बात बहुत अच्छी लगती है कि कम से कम एक पार्टी है जो काम पे वोट मांगती है। उसके अलावा वो बाकी करती रहती है कि लक्ष्मी गणेश की फोटो कर दो, तीर्थ यात्रा कर दो, तिरंगा यात्रा कर दो, लेकिन मूल रूप से मैंने ये काम किया है, आप इस काम को देखिए और अगर आपको ठीक लगता है तो मुझे वोट दीजिए। वो एक बार भी नहीं कहती है कि पिछले सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ और अगले पचास साल में हम ये कर देंगे। हमारी जो एक, एक जो राष्ट्रीय जो सबसे बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है वो हरदम ये रोना रोती रहती है कि पिछले सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ और आगे हम ये ये कर देंगे। हमने जो पिछले मान लीजिए गुजरात में पिछले सत्ताईस साल में जो, जो किया उस पे उसके ऊपर वोट दीजिए, वो नहीं बोलते हैं। तो एक पार्टी जो कम से कम अपने काम पे वोट मांग रही है, ये एक मुझे aam aadmi party की एक ठीक बात लगती है। दूसरा, इस इलेक्शन में एक चीज और हुआ कि जो एग्जिट पोल है ना, ये बिल्कुल स्पष्ट है कि ये प्रायोजित है। प्रायोजित यह है कि कभी तुक्का लग गया तो लग गया, वो वाह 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 होने लगती है। सारे एग्जिट पोल्स ने, एक आध एक्सेप्शन हो सकते हैं, लेकिन सारे एग्जिट पोल्स ने BJP की बिल्कुल सफाया और aam aadmi party की स्वीप कहा था। कोई उसको 190 सीट, कोई 170 सीट, कोई 180 सीट, कोई 200 सीट, इस तरह की सीटें दी जा रही थी। लेकिन ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। अब वो ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं, डायरेक्शन हमने सही बता दिया था। तो ये तो किसी भी चुनाव में डायरेक्शन पता रहता है। डायरेक्शन तो ये था ही कि aam aadmi party की बढ़त है। जैसे हिमाचल प्रदेश में बिल्कुल साफ है कि Congress की बढ़त है, गुजरात में बिल्कुल साफ है कि BJP की बढ़त है। तो इसमें डायरेक्शन आपने बता दिया था, इसका क्या मतलब है। अब एक दो चीजें मैं इसलिए कह दूं कि ये जरा आप इस दृष्टि से भी देख लीजिए कि BJP का प्रदर्शन मेरे हिसाब से ठीक रहा है। आप अपना विश्लेषण आप भी कर सकते हैं और उसके, उसका मैं कारण बता रहा हूं। 104 सीटें मिली, दो, एक तो वो जो बार बार कहा रहा, जा रहा था कि बहुत करप्ट है, बहुत करप्शन है, इतना करप्शन है, लेकिन उसके बाद भी 104 सीटें जीती। दूसरा, जो वोट परसेंटेज है वो जरा समझ लीजिए। लोकसभा में इनके वोट आते हैं BJP के 57 परसेंट, सत्तावन परसेंट इन दिल्ली। विधानसभा में घट के वो 39 परसेंट हो जाते हैं। और MCD जहां पे यह है कि बहुत ही बेमानी है और बहुत वो है, एंटी इनकम्बेंसी है, सब लोग गुस्सा हैं, तब भी वो विधानसभा के 39 परसेंट वोट को पकड़े रहती है, उससे नीचे नहीं स्लिप होती है। तो मेरे हिसाब से BJP ने as far as vote percentage is concern उसने ठीक ठाक रीजनेबली वेल किया है। aam aadmi party कागज पर तो मतलब बहुत अच्छा करेगी, बहुत अच्छा करेगी, पर अगर उसको वोट की दृष्टि से जरा देख लीजिए, 2019 लोकसभा इलेक्शन 18 परसेंट वोट, विधानसभा 2020 54 परसेंट। लोगों का कहना था कि दिल्ली की जनता बिल्कुल क्लियर है कि लोकसभा जब आता है तो वो मोदी जी को वोट देती है, BJP को वोट देती है, और जब विधानसभा आता है तो aam aadmi party को उसके काम के आधार पर 54 परसेंट वोट। लेकिन MCD election जो अभी हुए, जो मेरे हिसाब से एक तरह से रेफरेंडम है उनके काम का, तो वो वोट परसेंटेज 54 परसेंट जो विधानसभा में 2020 में मिले थे उससे घट के 42 परसेंट हो जाता है। 12 परसेंट का ड्रॉप है। अब वो गुस्सा कह लीजिए BJP का या इनका जो भी है, लेकिन 42 परसेंट और 39 परसेंट बहुत कंफर्टेबल नहीं है as far as the vote percentage are concern. मुझे मुझे ऐसा लगता है कि अब एक बार फिर से aam aadmi party को मौका मिल रहा है कि MCD अब उसके हाथ में है और वो जो ये गैप्स हैं या जहां उसको लगता है कि गवर्नेंस के के नाम पे जो वो दिल्ली मॉडल को पेश करती है उसको और बेहतर कर लेंगे। Congress की भी थोड़ी बात कर लें, Congress लोकसभा में 23 परसेंट, aam aadmi party से ज्यादा। तो ये बिल्कुल क्लियर है कि जब देश के लेवल पे लोगों को वोट करने की बात होती है तो उनको नेशनल पार्टी के रूप में अभी भी BJP और Congress ही नजर आती है, वहां पे aam aadmi party पिछड़ती है। विधानसभा जब आती है तो जहां पे aam aadmi party को 54 परसेंट, BJP को 39 परसेंट, वहां Congress को मात्र 4 परसेंट वोट मिलते हैं। MCD election में इस बार Congress अपने वोट परसेंटेज को 4 से 12 परसेंट ले गई है। सीटें वो नौ ही मिली हैं और मैंने जो सरसरी तौर पे अभी वो किया था, मुझे मैंने सब नहीं देख पाया हूं, उस नौ में से छह सीट मुस्लिम जीते हैं, हो सकता है उससे ज्यादा जीते हों, लेकिन जो मैं Congress की बात कर रहा हूं। इसका एक ही अर्थ हुआ कि जो एक ही हो रहा था कि नहीं नहीं aam aadmi party डेंट कर रही है मुस्लिम वोटों को कहीं पे भी, वो डेंट नहीं कर रही है। मुझे ऐसा लगता है कि हाल के दिनों में मुस्लिम वोट जो है वो पूरी तरह से कंसोलिडेट हो रहा है Congress के पीछे, क्योंकि इस इलेक्शन ने 2024 की राजनीति जो होने वाली है उसकी दिशा को जरूर तय करेगा। क्योंकि मैं ये भी एक कह दूं कि aam aadmi party के पास अभी एक बड़ा अवसर इस समय आ रहा है। MCD महिला आरक्षित, MCD का जो मेयर है वो महिला आरक्षित है। ये aam aadmi party के बहुत सी चीजों को आगे इफेक्ट करेगा अगर इस मेयर के चुनाव में वो किसी तेज तर्रार, किसी ऐसे ऐसी महिला को जो डिलीवर करती हैं, जो जिनका जो इस मामले में एक्टिव हैं, उनको अगर सामने करते हैं। मुझे दूसरा ये लगता है कि Congress की जो भारत जोड़ो यात्रा है उसका फायदा तो हो रहा है, कितना फायदा हो रहा है ये अभी करना मुश्किल है, लेकिन चार परसेंट से अगर बारह परसेंट आए हैं तो उसमें एक परसेंट की दो परसेंट की आठ परसेंट भारत जोड़ो या वो भी एक बड़ा फैक्टर रहा है। एक फायदा Congress को और हुआ है कि aam aadmi party MCD में, अब मैं इसको इफ के साथ बोल रहा हूं कि गुजरात और हिमाचल में aam aadmi party बहुत अच्छा नहीं कर रही है, पूरी समीक्षा तो कल वोट आने के बाद होगी, लेकिन अगर नहीं कर रही है तो MCD election में बहुत अच्छा किया है तो विपक्ष की धुरी तो वो नहीं बन पाएगी। और अगर हिमाचल में Congress अपनी बढ़त कायम रख पाती है और अगर वहाँ बहुत ज़्यादा नहीं पिछड़ती है गुजरात में। तो जो विपक्ष का रोल है वो मुझे ऐसा लगता है फिर वो Congress के अगल बगल ही बनेगा। खैर, अब तो ये आज तक हो गया, कल शाम तक बाकी रिजल्ट भी पता लग जाएंगे। लेकिन aam aadmi party उम्मीद है कि जिस तरह से उसने दिल्ली का मॉडल को करके एक नज़ीर पेश की है, उसी तरह से MCD को भी चलाएगी, जो बाकी जगहों के लिए एक मॉडल ज़रूर बन पाएगा। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।